दोस्तों, कोविड 19 कोरोना वायरस, भारत में कोरोना वायरस की दूसरी लहर कहर बरपा रही है। ज़्यादा केस सामने आ चुके हैं, जिसके बाद केंद्र सरकार ने राज्य को कड़े प्रतिबंध लगाने के निर्देश दे दिए हैं। इसके अलावा केंद्र सरकार ने 31 मई तक के लिए कोरोना गाइडलाइंस के मुताबिक राज्यों को पाबंदियाँ लागू करने को कहा है। इन राज्यों में यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु जैसे राज्य शामिल हैं। लॉकडाउन जैसे नियमों को लागू करने की बात कही गई है। साथ ही कई हिस्सों में नाइट कर्फ्यू के नियम भी लागू कर दिए गए हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो 15 मई तक मिनी लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई है। महाराष्ट्र के सचिव सीताराम कुंटे ने इस बात का आदेश जारी किया है। वहीं राजस्थान में वीकेंड कर्फ्यू लागू कर दिया गया है। एमपी के कई शहरों में लॉकडाउन कर दिया गया है। तमिलनाडु के कई शहरों में नाइट कर्फ्यू की घोषणा कर दी गई है। बिहार में शाम चार बजे से दुकानें बंद हो जाती है। यूपी में सप्ताह में तीन दिन लॉकडाउन। इसके अलावा यूपी के हर ज़िले में हर दिन रात आठ बजे से सुबह सात बजे तक नाइट कर्फ्यू की घोषणा कर दी गई है। अब बात करते हैं इस कोरोना वायरस से बचाव और टीकाकरण की। हाथ बार बार धोएं, छींकते या खांसते समय रुमाल का इस्तेमाल करें, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें, एक दूसरे से दो मीटर की दूरी से बात करें, बाज़ार से घर में लाया गया सामान को बहत्तर घंटे अलग जगह रखें, बहत्तर घंटे बाद इस्तेमाल में लें। अब बात करते हैं टीकाकरण। भारत में टीकाकरण की बात करें तो अब तक उनसत्तर लाख तेरह हज़ार पाँच सौ सतासी टीकाकरण हो चुके हैं। कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण के लिए 18 साल से 45 साल का व्यक्ति इसे ले सकता है। देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों के चलते देश भर में टीकों की मांग में बढ़ोतरी होने का अनुमान है। भीड़ को नियंत्रण करने के मकसद से 18 से 45 साल की उम्र के लोगों के लिए कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन कराना और टीका लगवाने के लिए समय लेना ज़रूरी कर दिया गया है। शुरुआत में टीकाकरण केंद्र पर पंजीकरण कराने की अनुमति इसलिए नहीं होगी ताकि गहमा-गहमी ना हो। फिलहाल टीकाकरण केंद्र सरकार से टीकों की खुराकें लेकर दो सौ पचास रुपये प्रति खुराक के हिसाब से लोगों को दे रहा है। अब ये व्यवस्था एक मई से ख़त्म हो गई है। अब निजी अस्पतालों को सीधे टीका निर्माताओं से खुराकें खरीदने होगी। CoWIN dash G O V dash in पर जाकर अपना 10 अंकों का मोबाइल नंबर या आधार नंबर दर्ज करें। आपको मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा, इसे दिए गए स्थान पर दर्ज करें। एक बार रजिस्ट्रेशन होने के बाद पसंदीदा तारीख और समय निर्धारित करें और अपना कोविड नाइन्टीन टीकाकरण करवाएं। आपको एक रेफरेंस आईडी मिलेगी जिसके माध्यम से आपको अपना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट मिल जाएगा। गृह मंत्रालय ने मई के लिए जारी की गई गाइडलाइंस राज्यों को कंटेनमेंट जोन बनाने पर जोर देने को कहा है। 10 परसेंट से ज़्यादा पॉजिटिव रेट वाले ज़िले कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिए जाएंगे। चौदह दिन नई गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए हैं। जो ज़िले के अस्पताल में साठ सीट फुल होने पर कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया जाएगा। नाइट कर्फ्यू का स्थानीय प्रशासन कड़ाई से पालन कराए। शादियों में 50 और अंतिम संस्कार में 20 लोगों के शामिल होने की इजाज़त होगी। Shopping mall, cinema hall, bar, restaurant, swimming pool सब बंद रहेंगे। धार्मिक स्थान भी अगले चौदह दिन पूरी तरह बंद रहने के आदेश दिए गए हैं। लोकल ट्रांसपोर्ट सिर्फ पचास फीसदी के साथ चलेगा। सरकारी और निजी दफ्तरों में पचास प्रतिशत कर्मचारी काम करेंगे। इजराइल ने अब बात करते हैं दुनिया की। इजराइल ने अपने नागरिकों को भारत जाने पर रोक लगाई है। जापान ने कहा संकट में भारत का पूरा साथ देंगे। आयरलैंड ने 700 ऑक्सीजन कंसेंट्रेटर, तीन सौ पैंसठ वेंटिलेटर भेजे हैं। रोमानिया ने 80 ऑक्सीजन कंसेंट्रेटर और ऑक्सीजन सिलेंडर भेजे हैं। संकट के समय भारत ने हमारी मदद की है। आज हम लगातार मेडिकल सप्लाई भेज रहे हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा है। इस संघर्ष में हम भारत के लोगों के साथ हैं। फ्रांस पूरी मदद करेगा, फ्रांस के राष्ट्रपति ने कहा है। जापान के प्रधानमंत्री ने कहा है कि हम भारत के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। ज़रूरी सामान और टेक्निक की सप्लाई बेहतर बनाएँगे।
हम मुश्किल वक्त में भारत के साथ खड़े हैं।
ब्रिटेन के विदेश मंत्री ने कहा। जर्मनी राजदूत कहते हैं कि भारत ने पूरी दुनिया को दवाई भेजी, अब भारत की मदद करने का वक्त है, हम भरपूर साथ देंगे। अमेरिका से मदद की पहली खेप भारत पहुँच चुकी है। अमेरिका ने ऑक्सीजन कंसेंट्रेटर और सिलेंडर भेजे हैं। दुनिया से मदद की बात करें तो 40 देश भारत की मदद कर रहे हैं। पाकिस्तान ने 50 एंबुलेंस भेजे हैं। कोरोना की दूसरी लहर के दौरान देश भयंकर संकट में घिरा हुआ है। देश में कोरोना के रोज़ाना रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे समय में एक बार फिर से देश में संपूर्ण लॉकडाउन की चर्चा तेज हो गई है। इसी बीच देश में कोरोना की बेकाबू रफ्तार से लॉकडाउन पर विचार करने की बात कही जा रही है। कोर्ट ने भी आदेश दिया है। कोर्ट के मुताबिक विशेष रूप से हाशिए पर रहने वाले समुदायों पर लॉकडाउन का असर पड़ सकता है, उनके लिए ख़ास इंतज़ाम किए जाए। ये आदेश कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को दिए हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आने पर शेयर करें, लाइक करें, sabcribe करें और बेल आइकॉन बटन को दबाएँ ताकि अगला वीडियो आपको मिल सके। शुक्रिया, धन्यवाद।